हलो नमस्ते सर नमस्ते क्या शुब नाम आपका सवा मत बोल रहा हूं सर नौयूगा इंजिनिरिंग कंपनी लिमिटेट से सर देखे मैं मैं मेरा टेलीफोन जो है उसे स्पीकर पर रखा है ताकि मेरे साथ जो लोग बैठे हैं वे भी आपकी बाते सुनना चाहेंगे सबसे पहले तो मैं सभी आपके और आपके सभी साथियों को बदाई देता हूं एक सुखरूप हम इतने संकट के बाद भी निकल पाएं और मेरे लिए तो बहुत ही खुशी की बात है मैं शब्दों में वरणन भी नहीं कर सकता हूं वरना कुछ भी बुरा हो जाता तो साइद मन को इतनी कैसे समाल पाते कहना कठिन था यह केजारनाद बाबा की बद्रिनाद बवान की पुर्पा रही कि हम सब स्वख कुशल आप लोग आए हैं और 16-17 दिन समय कम नहीं होता है आप लोग ने बहुत बड़ी हमबत दिखाई बहुत बड़ी हमबत दिखाई और एक प्रिमाएं यहने रेलवे के डिबे में भी साथ साथ चलते हैं तो कभी कभी तो तुटु में में हो जाती है लेकिन इसके बावजूद भी आपने इस सारा धैर्य रखा मैं लगातार जानकरिया लेते रहता था मुख्यमंत्री जी से भी लगातार संपर में रहता था मेरे चीनता तो कम होती नहीं जानकरियों से तो समाधान तो होता नहीं है लेकिन मैं सच्मुख में आपके माध्यम से वहां जितने भी हमारे स्रमिक साथी निकल करके आये हैं सब को और उनके परिवार का पुन्य भी काम आया है ताकि इस संकड़ की घड़ी से बाहर निकल करके जाये हैं आप कुछ करना चाहेंगे? इस बेंदें हम लोग भाई के रहते थे सब एक जगह एक जगह और राथ में खाने के बाद मि जेतने भी हमारे आजमीते सब को पोता था हुआ कि चलो एक बार तहलते हैं मतलब टनल का जो हमारा लेंथ है सब्सक्राइब करेंगे सब्सक्राइब उत्राक्षंट सर्कार की सर जिसने हमारे साथ इतना अच्छा वेवार किया सर और हमारे मानियमुक्ष मंत्री धामी साभ शाहर करते थे सर उनका भी बहुत बहुत शुक्रीयादा करेंगे सर वहम लोग का बराबर हालचा लें जानिा सरкого ही एवररां पुरा समय वहां रहे और वेभी बिल्कुल डिसीप्लेंग जैसे उनकी जो सोल्जर वाली ट्रेनिंग है नहीं वह पूरी ट्रेनिंग इस बार उन्होंने दिखाई जी सब्सक्राइब लेकिन मैंने सुना कि आप में से कोई योगा भी जानता था योगा वगरी भी करते थे जी सर वहीं मॉर्निंग में सर योगा वगरा सिखा सिखाता था सर हम लोग करना अंगर में तो कुछ खाने पिने के अलावा और तो कुछ काम है नहीं सर तो मॉर्निंग में हम लोग मॉर् कि नमस्कार नमस्कार गबर सिंग जैहिन देखो गबर सिंग मैं मैं तुम्हें तो विशेश सुर्थे बढ़ाई देता हूं क्योंकि मुझे डेली रिपोर्ट हमारे मुक्मंदी जी बताते थे कि आप दोनों ने जो लिडर्शिप दी और जो टीम स्प्रिट दिखाया मुझे तो लगता है शायद कभी किसी उनिवर्सिटी को एक केस्ट्रेडिक ताहर करना पड़ेगा कि गबर सिंग नेगी गाउं का वेक्ति उसमें वो कौन सी लिडर्शिप क्वालिटी है कि इससे संक ना चाहूंगा कब बहुत बहुत धन्यवाद सर्थ थैंक्यू आप लोगों का आशिर बात था सर्थ आप लोगों ने हमारा हुसरा बड़ाए सर्थ हमारे माननीय मुख्यमंत्री प्रुसकर शिंग धामी साब हमसे बात बार बात करते हैं वो कम से हमारे कॉंटेक्ट में ब इसके परदानमंदि ने आप जो है जब बाहर से हमारे देश के अधर कंट्री आप लोग खीच के आए इंसान बचा कि ला सकते हैं तो हम तो अपने घर में थे इसलिए हमें कोई दिक्कत नहीं जाद है इस मुष्किल के घड़ी में एकदम आराम से रहे और हमारी हारवात सुनी है जैसे अमने का उन्होंने सबसे एक और बात भी कहना चाहूंगा आपको शाज अंदर अंदाज नहीं होगा आपके परिवार के सब लोग बहुत दुखी थे पुरा देश एक सोचालिस करोड देश के लोगों को चिंता थी और सुबह साम जो भी मिलता था तो मुझे यही पूछता था कि मोदी जी क्या खबर है यह कब निकलेंगे क्या होगा सामने नागरिक भी मिले से ही सवाल पहले पूछता था और लेकिन मैंने देखा कि आपके सब परिवार जनों ने सामने देखा है कि जब भी ऐसे संकर रहता है तो परिवार के लोग बहुत ही गुशा करते हैं परिवार के लोग बहुत ही और चिंता और बढ़ जाती है तो प्रवाब प्रवाब विक है आशू आजाना दूख होना तो सभाब विक है अजा आप ऐसे कोई थे जिसको पहले कभी कोई मुसीबत जेल नी पड़ी हो काम करते करते वैसे अंदर कोई थे जिसके कोई अनुभाव काम में आये हो आपके ऐसा दो ने था लेकिन अढ़ दहने अाज गाया तर तब से हमारे सहा बहुत बन कि इसमें आपके पिलिस में अफिसर से थे जर निकों को हमारी आदर क्या नी से रुबिया बाहर वालों के तो संपर्ग में में लगाता रहा क्योंकि मुझे जानकारी रहती थी और मैं चाहूंगा इसाब मुझे बताया कि आप सभी साथ में बैटे हो कि मेरा पहला आगरता भी वहां सारी एंबुलेंस में खड़ी रहें और सब को पहले एक बार हस्पोटराइज किया जाए लेकिन मुझे तुरण डॉक्टरों ने बताया कि इन लोगों की तवेज बढ़िया है यह लोग इतनी मस्ती से अंदर रहे हैं और इतनी हिमत है कि फिर मेडिकली तो कोई प्राब्लम ही नह कि अच्छा बताईए खिलेश जी सर आपको क्या कहना है बताईए जी सर हमको कहना है सर की हमारी जितनी भी टीम लगी हुई थी सर पुसकर सिंग धामिन सर जो भी थे सर अब बराबर हाल चाल लेते रहते थे सर हम लोग को हसला हम लोग का सर बुलंद रहता था बाकि अंदर पुर्ष डेशन और तुम लोग को सबसे ज्यादा कूशी है सर उससे ज्यादा विसर बाहर वालों को पुर्षिये सर वह द्येयरात की हुए सर जुड़ अकले पुरे देश को दुख दुनिया में भी क्योंकि मेरी अभी एक G20 चुमीडत थी तो दुनिया के नेता भी उतर तो सारी दुनिया को चिंता होती है कोई से घटने में तो सारा इंदुस्तान आपके साथ था और आप लोगों ने लेकिन अंदर आपको दिन रात का दो पता चलता नहीं होगा जब तक वह शेद नहीं हुआ करते थे उसके बाद मुबार बाइल वगर्ण प्रॉटा करता देन बाइट कर सबसें लगदने लगद पर जबता होन Capital किसी को हुआ नहीं मुझे जब वह पहली बार छेट करकर के चीजे भेजना शुरू किया तो मुझे लगा गब हम समाल पाएंगे क्योंकि तब तक मुझे चिंता थी क्योंकि इसमें सबसे बड़ा जब शुरीय का प्रकास नहीं मिलता है तो स्थिती बिगर्णना शुरू हो जाती है सब्सक्राइब करें निकलने के बाद परिवार से बात हुई क्या क्या कह रहे है तो अच्छा है जो भी है जो भी वा अच्छा हुगा आप में से कोई साथी दा उसका भाई तो कह रहा था दो तिन दिन पहले कि बद मैं तो यह निकलते उसको घर ले जाओंगा अब मुझे या काफ करने रही दे रहा है जी सर वो तो है सर मतलब अब भाई भी है सर वहाँ पर जी सर नमस्कार सर मैं सोनुकुमार साथ बोल रहा हूं सर आ सोनुकुमार जी बताईए कहां से हैं आप मैं सर बिहार से हूं सर कहां से बिहार से बिहार में छपराजिला से हूं सर अच्छा ये बताईए बहुत बहुत धन्यवाद सर यहां के जितने भी लोग है जितने भी यह पर जितने भी कारेकारता हैं matter family से लेके जितने एंडे डी आई एसरा में हर वक्त हर समय सहाइयता प्रादान की गई ऐसे है कि ज़ब लोगहा मन ऊब ने लगा है कि एसा कि हो कुछ यहां पर बहुत भूर सुपना रहे हैं लोकों कि यह बहुत पताने कुछ बुरा हो जाता तो पताने हम तो क्या कर सकते थे यानिक अनदर इतनी चिंता होती थी अपार देश में चिंता होती थी लेकिन आप लोगों ने जो हिंबत बनाई है वो आने वाले दिनों में भी देश के कई नागरिकों को यह प्रेणा देगी को एक संकट के समय हमने ऐसा क्या करना चाहिए यह जरा अंदाद तो आएगा सबको पाण गलतियाओं एक अधी प्रीवार की टारा रहते थें आक हमारे जितने भी सीनियर मेंबर्स थे कुछुष मनरञन के लिए कुछ्य होसला हुसला अंगल किकी पाड़क हम लोग परिवार के तरह इक साथ थाना एक साहन ever सब्सक्रामी मतलब साथ रहे सर जब हमारे एंडियारेफ के जवान जब अंदर भुशेत हमारी जान में जान आई हमने इस्वर का धन्यवाद किया बाकि जितने भी लोग वहां पे हैं खासकर हमारे पुशकर सिंग धामी जो हमारे इस उत्राखंड सरगार के मुख्यमंत्री हैं सर उनका त एक सो चालीस करोर देशवास्यों की दोवा भी काम में आई हैं और कुल मिला करके सब इस संकर से निकल करके भार आये हैं तो मेरी आप सबको बहुत सुबकामना हैं मैंने मुख्यमंत्री जी को कहा है कि आगे अगर आप गर ना जाना चाहते हैं कोई ववस्ता करनी है क्यों प्राब्लेम नहीं है तो आगे जैसा ही आपकी टीम चाहेगी वैसी सारी व्यवस्ता है हमारे मुख्यमंत्री जी चिंता कर रहे हैं तो मेरी आप सबको बहुत सुबकामना हैं और आपके परिवार को भी मेरी तरब से बहुत बहुत बढ़ाई देना और आप लोग स्वस्त मिलेगा तो जुरूर याद करूंगा लेकिन मैं तो आज वैसे मुझे आज इतना अब लोग इतने दिनों के बारा इतना समय आपका लेना नहीं चाहिए था लेकिन मैं अपने उमंग को रोक नहीं पाए इसलिए मैं सोचा भले थोड़ी रात देर हो गई है लेकिन मैं आप से बात करूं क्योंकि मैं मेडिकल चेक अप के पहले बात करना नहीं चाहता था और मैं कल तक इंतजार नहीं कर सकता था तो मैंने सोचा है कि रात को ही बात कर लूँ आप से आप आपके जो नारे थे सुनकर के आज बहुत ही प्रभावित हो जाएगा बहुत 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 शुक्राइब थैंक यू